असलामु अलेकुम वेल्कम टी स्टूडेंट यूब आज के इस लेक्चर में चैप्टर सैवें आइकम पार्ट वन बिजनेस मैद बुकिशाहिद जमाल की चैप्टर है मैट्रिस इन डिटर्मिनेंट कुछ नहीं हमाई पास 1 फिर प्लस 1 ले लेते हैं तो अंदर आजाएगा 2, 3, 3 and 5 ठीक है 3 आ गया अब यहां पर 3 वन जा 3 माइनस 5 फोर जा 20 माइनस का 5 फिर 2 वन जा 2 माइनस 3 फोर जा 12 प्लस 1 तू फाइव जा 10 माइनस 3 फोर जा 9 3 इसी तरह से रहा अब यहां पर 3 माइनस 20 17 हो गए माइनस 5 फिर यहां पर 12 मेंसे 2 गए माइनस का 10 प्लस 1 और 10 मेंसे 9 गए 1 बचा सो 3 मल्टिप्लाइब बचा 17ід फिर फिर 51 प्लस 5 फिर प्लस 1 वन वन जा 1 यहां पर माइनस का फिर बचेंज का 16 it आप माइनस का 51 मेंसे 50 गया तो यह minus कवन रहा प्र प्लस कवन cancel हो गए तो बच गया 0 और जब हम determinant निकालें और इसका answer 0 आए तो इसका मतलब है कि जो यह matrix था singular matrix तो जिस तरह से हमने यहां पर determinant निकाल और इसका answer 0 आया तो इस matrix को हम कहते हैं singular matrix तो आई होब कि कुशन आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीद exercises and questions के लिए चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ ही अपने classmate and friends से शेयर भी जरूर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अला हाफ़ेज